अब सिन पल्टेगा क्यूंकि बीग बोस देंगे 2020 को जवाब यहां भाई याज हम रिव्यू करेंगे बीग बोस का एक नया पीक आया है सलमान खान का जोगी मस्त तलवार ऐसा लेके रेड टीशट पर भाई सुपर्व लाजवाब फाड़ू थासू बोले दो जितना तलवार पकड़े ना भाई लाव रिजूरेट टीशट पेने अब लेक्ट पेने सुपर्व दिख रहा यार लाम वो चिकना वाला लुक है और उनका है रिस्टाइल रहे यार कुछ मत यार क्या बता हूं अब कितना मस्त देख रहे ले उसमें बीग बोस का कमड़ूं टू शुरू हो गया पाइब बोलते ना भाई कल प्रेस को फ्रेंस था जब उनकी इंट्री जो ही थी जिस तरह से उनकी इंट्री हुई देखने में दिर्चास वराव वो जस्टी आँ ची आँ जस्टी आँ जिस्टी आउन वो संब बजा उन्हों ने प्रमोंस किया 30 seconds तो मजा अगे देखके वाई यह पिक की बात करूँ ना भाई आप लोगा अगर पीक नहीं देखो ना कुछ नहीं देखे यार यारी पिक नहीं देखे तो फटा पड़ जाओ पीक देखो यहां क्लेक्टिव यून टीव वाले ने इसको डाला है अभी ना बीग बोस को लेके कुछ नो कुछ नहीं नहीं चीज़ आरिए अभी कंटेस्टेंट जो भी आने वाले उसका खुलासा तो नहीं हुआ है धिरे धिरे आ रहा है नाम भाई मागर तीन अक्टूबर को नाम धमा का जो बोलते ना धमा का बावाल लोगा फिर वहीं चलेगा फिर वहीं चलेगा अपना ऑब ले तो बेकेंड का वार सलमान खान बीकेंड का वार में आते हैं ना बाए वहला उनका जो इंट्री होता है ना हो सीदी से उतरने वाला इस बार तो लगता नहीं कि वह साथ सेम तूसेम होईगी युद्य हुए पैंड़ने चल रहा है भी देस में तो कुछ अलग होने इसलिए उन्होंने इस बिग बुस में एक नए डायलोग लॉंच किया कि सीन पलटेगा तो चाहिए से बात है सीन पलटेगा इसलिए उन्होंने डायलोग किया यह वाला तो भाई फिक फट फट अब देखो सोलिड है तो आप लोग वीडियो किसे अच्छी लगी